हाँ जी बच्चों, तो अब आपके एग्जाम में, इकोनॉमिक्स के एग्जाम में सिर्फ और सिर्फ 20 दिन रह गए हैं। तो मैं आपके सामने लेकर के आया हूं 20 डेज master plan, जैसा आप अपने सामने अपने स्क्रीन पर देख भी रहे हैं। बच्चे सबसे पहले मेरे पेड कोर्स की अगर मैं बात करूं तो पेड कोर्स में ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट सिलेबस जो है मेरा कवर हो गया है। अब वहां पर हम जो है सिलेबस प्लस में जो है एक फास्ट ट्रैक जो है हम इसको रिवीजन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर फोकस अब हम वहां पर कर रहे हैं। और जो बच्चे आज के डेट में भी हमसे जुड़ रहे हैं उनको जो है गाइड कर रहे हैं, उनको क्लासेस कैसे देखनी है वो हम बता रहे हैं, और प्लस में साथ साथ रिविजन्स में हम उसके डाउट सेशन हम अलग से रख रहे हैं, चैप्टर वाइज डाउट सेशन अलग से रख रहे हैं, क्योंकि लाइव क्लासेस में बच्चा डाउट पूछ रहा है बट रिकॉर्डेड क्लासेस अगर बच्चा देख रहा है तो उसके डाउट के लिए उस समय मैं वहां पर अवेलेबल नहीं होता हूं। तो उन बच्चों के लिए मैंने डाउट सेशन जो है वो डेली बेसिस पर मैं लेकर के 20 दिन आया हूं, ताकि डेली अपनी क्लासेस को देख करके अपना वो डाउट डाउट पूछ सके। तो लेकिन यूट्यूब पर कुछ बच्चे ये जो है आ, कह रहे हैं कि चैप्टर सर जल्दी से स्पीड से आप आगे बढ़ाइए, क्योंकि जनरली क्या है कि बहुत ज्यादा हेक्टिक शेड्यूल होने की वजह से कि यहाँ पर भी क्लासेस को लगातार रिवीजन डालना, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस डालना और क्लास करना और यूट्यूब पर भी क्लासेस को डालना, थोड़ा सा कभी-कभी इस वजह से जो है वो क्लासेस पोस्टपोन और डिले हो जाती हैं। तो अभी भी मैं कहूंगा कि आप यूट्यूब क्लासेस देखते रहिए, वहां पर मेरी पूरी कोशिश रहेगी आपके लिए जो है आपको एक अच्छी सर्विस देने की। अब वो हम अपनी वीडियोस को वहां पर कंटिन्यू करते रहेंगे। लेकिन जो स्टूडेंट चाह रहे हैं कि 4-5 दिन के अंदर पूरा सिलेबस उसके पास में आ जाए, तो डियर स्टूडेंट आप जो है कोर्स की तरफ जाइए और आप अपने कोर्स को बाय कर लीजिए। सीक्वेंस में आपको फोल्डर वाइज चैप्टर आपको मिल जाएंगे और हर फोल्डर में जितना पढ़ाया उससे कंटेंट पीडीएफ आपको कट कर करके हम आपको फाइल भी वो आपको अवेलेबल हो जाएगी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का अलग से आपको फोल्डर मिल जाएगा और हम एक अलग फोल्डर बना देंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्लस उसका वीडियो, ये सब कुछ आपको क्लासीफाइड होकर के आपको मिल जाएगा। आप पेड कोर्सेज में अगर आप आते हैं यूट्यूब पर, मैं बिल्कुल आपसे कह रहा हूं कि मैं आपको सेवा जो है मैं आपके करने के लिए तत्पर हूं, वो क्लासेस आपके जो है चलती रहेंगी। तो अब आइए बात करते हैं कि master plan क्या है। देखिएगा हमारे पास में 10 चैप्टर है बस, और हर चैप्टर से अगर हम 10 चैप्टर है हमारे पास में, और हर चैप्टर में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात मैं करूं तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 4 है, किसी में 3 भी है किसी में 5 भी है। तो मतलब एवरेज जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हर चैप्टर में 4 क्वेश्चन आपके पास में, एक चैप्टर से 4 क्वेश्चन इंपॉर्टेंट निकल करके आते हैं। एक दिन में अगर आप उस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से सिर्फ 2 क्वेश्चन भी पढ़ो तो आपका 1.5 से 2 घंटे या 1 घंटा आपकी स्टडी का जाएगा। 2 घंटा मैक्सिमम से मैक्सिमम मैंने लिखा है। तो अगर आप एक दिन में 2 क्वेश्चन पढ़ते हो तो अगले दिन भी 2 क्वेश्चन, 2 दिन में आप 4 क्वेश्चन, मतलब 2 दिन में आप एक चैप्टर कवर कर रहे हो। तो जब आप 2 दिन में एक चैप्टर को कवर कर रहे हैं तो 20 दिन में कितने चैप्टर कवर हो जाएंगे? 10 चैप्टर। यहां पर आपकी चिंता सिर्फ पास होने की है और मैं आपको फुल सिलेबस 20 दिन में कवर करने की बात कर रहा हूं कि 20 दिन में कैसे आप अपना पूरा का पूरा सिलेबस को आप अच्छे तरीके से कवर कर सकते हैं। और एक अलग फोल्डर बना करके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर आप फोकस कर लीजिए, इस टाइम पे वो टाइम आ चुका है।
अभी सेमेस्टर टू के रिजल्ट से सीख लीजिए, सबसे ज्यादा बच्चे इकोनॉमिक्स के अंदर फेल हुआ है। तो यहां पर भी आप इस बात का ध्यान रखेंगे कि 100% स्कोर के लिए क्या करना है आपको। 100% स्कोर के लिए मेरे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की पीडीएफ है उसका प्लस में उस पीडीएफ के साथ साथ में उसका वीडियो सॉल्यूशन जो है मेरा वो, और आपको 4 से 5 सवाल हर चैप्टर में मिलेगा। एक दिन में आप 2 सवाल को कवर करने की कोशिश कीजिए और आपके पास में जो है 2 घंटे का 1.5 घंटे का टाइम निकाल लीजिए। इस तरीके से आप 20 दिन जब आपका होगा कंप्लीट तो आपके 10 चैप्टर पूरी तरीके से आपके कंप्लीट होंगे। हाँ, लेकिन अगर आप अभी नहीं करोगे तो फिर आपका नहीं हो पाएगा। क्यों? क्योंकि थोड़ा सा और नजदीक जाओगे तो अब आपके बाकी पेपर जो है 1 तारीख से स्टार्ट है, कोई 30 से स्टार्ट है, तो इन पेपरों के समय पर आपके लिए वीडियोस देखना थोड़ा सा आपके लिए मुश्किल बनेंगे, क्योंकि आप इन पेपर की तैयारी भी आप एंड टाइम पर कर रहे हैं। तो इसलिए अगर आप अभी ले लोगे तो आपका फ्लो मेंटेन होगा कि अभी अगर आप 3-4 चैप्टर अगर आप अभी आपका कवर हो जाता है 4-5 दिन में, तो आगे चल करके अगर आपकी स्पीड थोड़ी स्लो भी हुई तो इकोनॉमिक्स से छुट्टी में आप उसको अच्छे तरीके से कवर आप कर सकते हो, पूरे दिन बैठ बैठ के पढ़ सकते हो आप। लेकिन अभी अगर आप जो है लेट हो जाएंगे तो उसका कोई फायदा नहीं मिलेगा। अगर आप कोर्स में जा रहे हैं, पेड पे जा रहे हैं लास्ट के 4 दिन की छुट्टियों में, उसका फायदा जितना आप अभी ले सकते हैं उतना जब आप ले, नहीं ले पाएंगे, जबकि आपको पे तो आपको इक्वल अमाउंट करना पड़ रहा है। तो बिल्कुल यूट्यूब पे भी हमारी सेवा आपके लिए जारी रहेगी, जैसे जारी है वो रहेगी, वो कभी खत्म नहीं होगी। लेकिन अगर आपको इस समय अपना पूरा कोर्स जल्दी से कवर करना है, सारी क्लासेस, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिल जाए तो पेड पर अवेलेबल है। तो 20 डेज का master plan क्या है, वो मेरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, उसका वीडियो सॉल्यूशन है, डेली बेसिस पर आपको 2 से 3 क्वेश्चन ही कवर करना है और आप इस तरीके से 100% रिजल्ट की तरफ आगे बढ़ जाएंगे। अब आप बिल्कुल पैनिक मत होइए, ये मत सोचिए कि भैया आप 20 दिन रह गया है अब हम क्या करें। एक मैं बहुत इंपॉर्टेंट बात आपसे कहना चाहूंगा कि स्टूडेंट एक बहुत बड़ी गलती करता है। जाहिर सी बात है कॉलेज के टाइम में और खासकर एसओएल के टाइम में तो ऐसा होता है, कल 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 कर करके हम एग्जाम से जस्ट बिल्कुल 10 दिन पहले खड़े हो जाते हैं। बस 10 दिन पहले अब हमें डर लगने लग जाता है कि पेपर आ रहा है, 10 दिन बचे हैं। और बहुत सारे आप में से कम से कम जो है मैं बताता हूं 20 से 30% स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो कि यहां से क्या करते हैं, गिव अप करते हैं, बोलते हैं अब तो हम तैयारी नहीं कर पाएंगे, 10 दिन में क्या तैयारी होगी, अब अगले साल देखेंगे, भर करके सही से तैयारी कर लेंगे। बिल्कुल मत करना, अगले साल भी लास्ट के 10 दिन में ही तैयारी होगी, मैं आपको पहले क्लियर कर देता हूं। ग्रेजुएशन नहीं हो पाएगी अगर आप सोचेंगे भैया कॉलेज की तैयारी अगर आप कर रहे हैं तो लास्ट के 15-20 दिन में भी अगर आप सही तरीके से अपना रूटीन बना करके पढ़ेंगे तो आप आसानी से, और आप थोड़ा सा आप 100% से अगर नहीं भी कर पाए पर आप 50% से अब अब तो अगर आपने ढंग से अपना प्लानिंग कर ली और अपने टाइम टेबल बना लिया तो आप इजीली आप पर मैक्सिमम स्टूडेंट डियर आपको बताता हूं मैं 60 से 70% स्टूडेंट से भी अब ऐसी परसेंटेज है जो कि लास्ट के 10-15 दिन में पढ़ करके अपनी तैयारी को वो जो है अच्छा परसेंटेज की तरफ भी आगे बढ़ते हैं, बट वो पास तो हो ही जाते हैं। तो ये समय गिव अप का नहीं है, ये समय है अपना टाइम टेबल बनाने का।
ये समय है हर सब्जेक्ट को आपको किस किस सिलेबस क्या है, किसको कितना टाइम देने की नीड है, किसमें आपने क्या पढ़ रखा है, और पूरे दिन में अपने टाइम टेबल को आप यहाँ पर बांट दीजिए और जाइए अपने घर के आसपास कोई लाइब्रेरी में और एक महीने की फीस देकर के उस लाइब्रेरी को आप ज्वाइन कर लीजिए। और सुबह जैसे आपके पिताजी आपके घर से निकलते हैं लंच लेकर के और रात को घर पे आते हैं, वैसे ही आप इस 20 दिन की आप अपनी आप एक जॉब समझिए और घर से निकल जाइए और शाम को करके आइए। तो इसमें आप सिर्फ पास ही नहीं, आप बहुत अच्छा परसेंटेज ले आएंगे। तो इसमें बिल्कुल भी ऐसी कोई नेगेटिव होने की नीड बिल्कुल भी नहीं है। ये बहुत बड़ी गलतफहमी होती है बच्चों की कि वो आप पास नहीं हो सकते। आप पास क्या बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। जरूरत है आपको अपने टाइम टेबल को मैनेज करने की, जरूरत है आपको अपने कंटेंट को लाने की। तो मेरे यही कहना है कि आप अपने इस क्लासेस को, अपने इस बात को जो मैंने रखी है सामने, सभी जगह पर जितनी जगह पे हो सके मैक्सिमम से मैक्सिमम जगह पर आप शेयर करें, सारे ग्रुप में आप इस चीज को शेयर करें, टाइम टेबल बनाएं, ये सारे कामों पर आप ध्यान रखें। ठीक है जी, क्लियर है? तो thank you, thank you so much. अब आप सोच रहे होंगे master plan क्या था, तो भैया इसके लिए मैंने फोल्डर बना दिया है कि 20 दिन में किस तरीके से हम सिलेबस को कवर करेंगे। तो thank you बच्चे, थैंक यू सो मच।